एवरक्रीन गार्डन से स्विकार कीजिए अंजिली लालवानी का नमस्कार दोस्तो मार्ज मेना शुरू हो चुका है और इस समय हमारे हाँ पर सुबह सुबह और रात को मौसम में थोड़ी हल्की ठंडक रहती है बाके दिन भर मौसम तेज धूप और कर्मी रहती है किन्तु फिर भी हमारे पगीचे में इस समय विंटर के कुछ फ्लावर्स केल रहे है जब सुबह सुबह पगीचे में आओ और इन फ्लावरों को देखो तो सच में बहुत ही अच्छा रखता है फ्लावर्स तो शुरू से ही हर किसी के अट्रेक्शन का कारण रहे है और हमारे फ्लावर क्रेमी ज़रूर इस वीडियो को देख कर खुश हो जाएंगे तो मैंने सुचा चलिए आज आपके साथ भी इन फ्लावरों का आनद उठाते हैं साथ साथ आप भी उठाईए वैसे भी दोस्तों विंटर के फ्लावर्स बहुत जल्डी अब हमारे पकीचे से जाने वाले हैं लेकिन कोई बात ने हम समर की स्वीडलिंग कर चुके हैं समर फ्लावर्स की तो आप भी और हम भी देखते हैं दीरे दीरे वो बहुत तयार हो रही है और देखते हैं कि कैसे वो समर फ्लावर्स इन फ्लावरों की चके ले लेते हैं वैसे भी एक अच्छा कार्डनर जो होता है वो हमेशा अपने बगीचे को फ्लावर से सजाए रखता है और उसकी ये कोशिश हमेशा रहती है कि उसके बगीचे में कम से कम फ्लावर तो रहे ही है क्योंकि यही फ्लावर तो है जो हमें अपने प्रकृती से जोडते हैं और फूलों के इन खुबसूरत इसपर्श से इन फ्लावरों के साथ रहने से मान भी बड़ा खुश सा लगा रहता है पहले मैं सोचती थी कि आखे लोग कैसे इन बगीचे में इतने सुद्र सुद्र फ्लावर उगा लेते हैं आगर इनकी कियर इन सब शीजों में कितना मतलब एक इंटलीज़ेंस वाली बात है कि इसमें इसमीं इंटलीज़ेंस ही लगती होगी पर सच मानी यह कोई रॉकेट साइन्स नहीं है ये बहुत आसानी से easy grow हो जाते है blood बस हमें कुछ छोटी छोटी बातों का ही ध्यान रखना होता है जिससे हमारे बगीचे में flowers आए समय समय पे इनको पानी देना, खाद देना इनकी थोड़ी मोड़ी care ही मांगते हैं ये flowers और बदले में हमें देते हैं धेरों खुशिया ये देखिए आम आम में भी इस समय ये flower है आम के भी इन flowerों से मचूते नहीं है और अब इस आम के मोर में छोटी छोटी मटर की दाने जितने आम भी आने लगे हैं सच मानिये जब हम अपने हादों से सीट लगाते हैं और वो उससे पौधा रिकलता है फिर उन पौधों में जब flowers आते हैं न तो हमारी खुशी का ठिकाना नहीं होता और अपनी महनत से अपने आप लगाए हुए पौधे जब हम थोड़ी से क्यार के साथ फूल पाते हैं तो वो बहुत आनन्द आता है सच मानिये दोस्तों आप भी लगा के देखे यदि आपने इन पौधों को नहीं लगाए है सब मेरी seedling की हुई है जो कि हमने विंटर के लिए तयार किये थे और अब हम समर के लिए कुछ seedling तयार कर चुके है दीरे दीरे वो पौधे बड़े होंगे और जब बड़े होंगे फ्लावर देंगे तो उसमें भी मन जूम जाएगा हाँ ये जब पौधे छोटे होते हैं तब ये ध्यान जरूर देना कि उसकी pinching कर दीजी तो ये देखे एक पौधे में कई प्रांचस निकली है और जित्ती ज़्यादा प्रांचस उत्ते ज़्यादा फ्लावर बस ये छोटी छोटी बात है थोड़ा खाद समय समय पर उनको पानी देना समय समय पर थोड़ी उनकी जड़ों के आसपास जो मिट्टी है उसको थोड़ा थोड़ा खोते रहना ताकि उनमें आक्सिजन मिले सच मानिये ये बहुत ही भी हमारे बच्चों की तरह ही होते हैं हम अपने परिवार की अपने बच्चों की जिस तरह से केर करते थोड़ी सी केयर, बिल्कुल थोड़ी सी केयर ही मांगते हैं ये बिचारे, और ज्यादा कुछ नहीं, और पतले में देते हैं डेरों खुशिया और आनन, ये देखें गलाडिया का फूल, ये भी अमारे विंटर में खेला था, और अब समर में भी खेलेगा, पर ये क्या है, पौदे धीरे धीरे अपने फ्लावरिंग दे कर, जब समाप्त हो जाते हैं, तो हमें ज़रूरी है, कि हम दुबारा इनकी सीटलिंग कर दे, और समर में और आने वाले सीजन में, उसका फिर से आनन अंदर ले सके, कुछ समर के और भी फ्लावर्स है, जो आ जाएंगे, तो ह आज से अब आप भी प्रण ले लीजिए और इन फ्लावरों के लिए तो सबसे पहले आप एक लाइक कर दीजिए, ताकि आगे भी हम इस तरीके की वीडियो और इस तरह के फ्लावर्स जो हमारे बगीचे में केल रहे हैं, हमारी अपनी मैनस से उसे आप तक पहुचा सके, तो इन फ्लावरों के लिए एक लाइक, हमारे चैनल को सब्क्राइब और शेयर वीडियो को, इतना तो बढ़ता ही है, तो चलिए इनी गलाडिया के फ्लावर्स के साथ और आने वाले सीजन में फिर लाइक फ्लावर के साथ फिर मिलते हैं, बाइपाई, तब तक के लिए ब तू लाइक, हमारे लाइक, टू बाइक, पिर बाइक, प्लावरे बाइक, टू खा सकत्वाना एक हुआ जगाएंगर आने रएक उमारे साथ और लाइक, लाइक, पिर अब बाइक, लाइक, ल'.